Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
भारत और सऊदी अरब के बीच दोस्ती अब एक और नई ऊंचाई पर जा पहुँची है। ये सिर्फ दोस्ती नहीं बल्कि पक्की दोस्ती है और इस दोस्ती का सबसे बड़ा उदाहरण है Saudi का भारत के लिए 1 लाख करोड़ रुपए यानी 100 बिलियन डॉलर का भारी भरकम तोहफा। ये इन्वेस्ट भारत के ऊर्जा क्षेत्र को मजबूती देने के लिए है, जिससे भारत की तेल की टेंशन हमेशा के लिए खत्म हो सकती है। दरअसल साल 2019 में सऊदी अरब ने भारत के साथ एक बड़ा समझौता किया था। Saudi ने वादा किया था कि वो भारत में 100 बिलियन डॉलर का निवेश करेगा, जिसमें ऊर्जा, कृषि, इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग जैसे प्रमुख सेक्टर शामिल है। अब इस वादे को सऊदी अरब ने हकीकत में बदलना शुरू कर दिया। आप अपनी स्क्रीन पर इस आर्टिकल को देख सकते हैं, जिसमें साफ-साफ लिखा है कि सऊदी अरब और BPCL के बीच एक बड़ी डील की बातचीत हो रही। सऊदी अरब भारत में एक नई रिफाइनरी में निवेश करने की तैयारी कर रहा, जो इस 100 बिलियन डॉलर की योजना का हिस्सा है। 2019 में जब Saudi के crown prince Mohammed bin Salman ने भारत का दौरा किया, तभी से दोनों देशों के बीच संबंधों में मजबूती आई। इसके बाद से ही भारत और सऊदी अरब ने कई महत्वपूर्ण समझौते किए हैं। तो आखिर ये इन्वेस्टमेंट किस बारे में है? दरअसल भारत की ऊर्जा जरूरतें हर साल तेजी से बढ़ रही। इसे पूरा करने के लिए भारत की प्रमुख पेट्रोलियम कंपनी BPCL यानी भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड एक नई रिफाइनरी बनाने की योजना बना रही। इस रिफाइनरी का उद्देश्य भविष्य की मांग को पूरा करना है और इसी बीच सऊदी अरब इस प्रोजेक्ट में निवेश करने के लिए आगे आया। इस रिफाइनरी के लिए BPCL आंध्र प्रदेश को संभावित लोकेशन के रूप में देख रही, जहां इस नई रिफाइनरी का निर्माण किया जा सकता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में भी एक रिफाइनरी पर विचार हो सकता है। इन योजनाओं से न केवल देश की तेल आवश्यकताएं पूरी होगी बल्कि रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। बता दें, भारत में पेट्रोलियम की मांग लगातार बढ़ रही। इस समय भारत को अपनी तेल की जरूरतों को पूरा करने के लिए लगभग 85% तेल का आयात करना पड़ता है, जिससे देश की अर्थव्यवस्था पर भारी दबाव पड़ता है। ऐसे में Saudi का ये निवेश भारत के ऊर्जा संकट को कम करने में मददगार साबित हो सकता है। Saudi का ये 100 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट केवल रिफाइनरी तक सीमित नहीं है। ये निवेश भारत के कृषि, इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग जैसे सेक्टर में भी किया जाएगा। वैसे भारत की ऊर्जा नीति के लिए ये निवेश एक बड़ा बदलाव लेकर आएगा। तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव और भविष्य में संभावित संकटों को ध्यान में रखते हुए ये नई रिफाइनरी भारत को तेल की उपलब्धता सुनिश्चित करने में मदद करेगी। इससे भारत की तेल की टेंशन काफी हद तक कम हो जाएगी। BPCL आने वाले 5 सालों में 1.7 लाख करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बना रही, जिसमें से पचहत्तर हजार करोड़ रुपए रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल सेक्टर में लगाए जाएँगे। खैर, अब भारत और Saudi के बीच ये दोस्ती सिर्फ कागजों तक सीमित नहीं है। ये 100 बिलियन डॉलर का निवेश भारत के ऊर्जा सेक्टर को बदलने वाला है और साथ ही दोनों देशों के संबंधों को नई ऊंचाई तक ले जाएगा। अब देखना तो ये होगा कि ये परियोजना कब पूरी होगी और इसका असर भारत की ऊर्जा नीतियों पर कितना पड़ेगा।
आपका क्या कुछ कहना है जिस तरह से Saudi ने ये विचार किया है, उसे लेकर कमेंट कर कर जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak.